हम फिलाल वार्ड नमबर चार, सर्वे नमबर एक सो, ग्यारा, छे में इक खड़े हुए बैतुल जलिल मज़ित की गली में, इस एलाके में कॉर्पोरेशन की, आम जन्ता से शिकायत है कॉर्पोरेशन की के कॉर्पोरेशन की जेशी भी आई, और हमारी गलीों में गयतर के पा हम जानने की कोशिश करते हैं वाइड के कुछ लोगों से अपका नाम बताइए मेरा मुहम्मद लुक्मान नाम है आप कहां रहते हो मैं मुस्लिम नगर में रहता हूँ मगर यह अपनी तालुकात के लोग है कुछ भी अगर यह वाइड में अपने दोर तक जितनी कोशिश हम काम करते हैं और दूसरी बात है हम दो से तीन साल से कंटिनुए वाइड के लिए हम जारे कॉर्परेशन हमारे पास फोटो के साथ सुबूत भी है मरना कॉर्परेटर इधर के आते सिर्फ जूटा अस्वासन देते चले जाते हैं तीन साल है एक पत्तर उनके फंड से रखा नहीं गया है यह जो यह जो रोल का बोलते हैं यह पिछले पिछले नहीं जो एक कार्पेडर ते उनके फंड का है यह और यह गली देखिए अब कितनी खराब हैं उनको आई जी सीबी से खोद दिये अब पुरा पानी अंदर जा रहा है इ और कुछ लोगों से जानना चाहते है वाड के क्या माहूल बना हुआ है और यह मामला कब से हुआ है और इसका असले जिम्मेदार कौन है हम यह जानने की कुछ घर में जाना बहुत तकलिफ का काम हो गए अभी मट्टी धसल के और घट्टां नाला बन जाएंगा पूरा इस बोले थे कि सिर्फ तुम टीकम लगाओ काम शुरू करो गटर रोल का तो यह लोग क्या समझेगे सिर्फ जी सीबी से खींच के चले जाने में क्या होएंगा अभी सब की पईया सड़ेंगी सब की दीवार बढ़े आएंगी उसमें मर मरा गए दीवार गिर गई किसी उपर उसका जवापदार कौन रहेंगा अभी यह बारिश आएंगी गडर खोदी है जो कच्छी कौन भी जाया था यह कार्पोरेशन की जैसीबी आई तो आप लोग जैसीबी की डिमांड की थी कि आपने जैसीबी की डिमांड कोई नहीं किया था और कौन भेजा किस लिए वेज अच्छे अगली महले में काथ बच्चे गिर गए उसमें खुदा नगास्ता की से कुछ हो गया तो उसका जवापदार कौन रहेंगा कार्पोरेशन लेंगी क्या जवापदारी बच्चोंगी ठीक शुक्रिया भी हम और दूसरे लोग है यहां पे लाके में उनसे भी जानन की आपकी हम लोग वहाँ पर यह बात करेते हैं कि बारिश का पाने निकलने के लिए हमको रास्ता दो ठीकम लगा तो थोड़ा किता हम लोग को समझता नहीं कि पंदरा फूट की गल्ली में जिसीवी का क्या काम है अरे हाथ कामोले को बेच्चे कच्ची गटर बनवा देते की आपकी हम लोग कोशिश कर रहे ते यहां पर आवाम की यहीं शिकायत है कि इनके वार्ड में यह लोगों को शिकायत थी पानी के निकासी की यह पानी के निकासी के लिए कॉर्पोरेशन गए कि इनके वार्ड में दस साल से परेशानी हो रही है और पानी की कोई निकासी क पूरा एरिया खोद के चले गई इसकी वज़े से काफी मकानात को नुक्सान हुआ है आई एब हम इलाके का सर्वेट अब बनाएंगा ये बजट है मतलब हमको जानबुच की सताया जा रहा है पिर हम लोग पास साल से दोड़ रहे तो ये पागल के जैसा कुछ तो हाल होना चीए ना कब तक दोड़ेंगे अभी मुल्ला जी ने बोले साब के सामने कि मा तीन लाक का बजट देता तुम लोग काम करवा लो तो अभी इसका हल करा हो कौन करेंगा कर्पोरेटर के पास जाओ तो बोलते हैं हम लोग को भजट नहीं मिले हम लोग एडे आई बार बार यहीं काम करेंगे कार्पोरेटर के पास आओ किती परेशानी है सब पूरा सब रोटोड सब गटर सब कहीं पानी का निकलने का रस्ता नहीं है चोटे चोटे बच्चे एकल से ये काम चालू करा नहीं तो परसों से हम लोग बच्चे आदमी सब समय धन्ना देके बैठ जाएंगे लेकिन हम लोग बाते हैंगे लेकिन आफ हम लोग बहुत परिसान हो गई हमलो के महले का वाट का पाउर तब सब सबसाइप बचली देते हम लोग को हेड़ा बनाते हमलों हमलों फेलों तो हमारी कोई इज़त नहीं है क्या हम लोग की कोई इज़त नहीं है हम लोग करीब लोग है हम लोग कैसे लोग है हम लोग रहने के काविल नहीं है तो तुम एक काम करा बुल्डोजार ला पूरा चला दो हम लोग रहते हैं चलीना ऐसे मरने से अच्छा है एक सिर्टा मार द अब यह सब काम पूरा अदा धूरा पड़ा है कम सा कम इतना तो सोचना चाहिए के बारिस होएगी तो बच्चे चोटे-चोटे-चोटे बच्चे घर पर पानी घुच जाएंगा तो कैसे आड़ते रहेंगी तुम लोगों के यह एसास नहीं है जरासा दोर दोर के दोर दोर क हम लोग ठक गए अब बहुत परेशान हो गए हम लोग अब यह मासले का हल कर रहा नहीं तो हम लोग पार्सों के दिन से वह धन्ना देके सब जाएंगे आदमी और बच्चे हम लोग सब धन्ना देके बैटेंगे फिर कोई यह ना बोले का हमारे खिला तुमने ऐसा क्यों ब सकते हैंहीं I had 60 दिवारे गिर सकती है बिलाख जाए सब्सक्राइए अभी हम वार्ड नंबर चार सरisl year 116 में हैं यहां पर देखिए। पूरे तरीके से पूरा खोद डिये गहाएं अब आप सकते हैं नाइट अग्याएंन हरा कि यहां दूनिमता यह मस्जिद का इलाका है आप देख सकते हैं वार्ड नमबर चार गुजिश्टा दिनों हमने वार्ड नमबर चार का आपको दौरा करवाया था हमारे चैनल के तुरों अभी भी फिलाल इस वार्ड में अब तक कोई इंतिजाम नहीं किया गया है वार्ड की आवाम परिशान ह आप देख सकते हैं इस तरीके से यह देखिए यह मस्जिद नजर आ रही है मस्जिद का बुनियाद भी पूरी धिली हो चुकी है आप देख सकते हैं किस तरीके से यह मस्जिद है शेड में बनी हुए यह पूरी बुनियाद इसके दिली हो चुकी है आप देख सकते हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर बैतुल कुरान मदरसे के सामने का इस्सा है यह यह किस तरीके से यहाँ पर गंदगी नजर आ रही है ऐसा लगता है कि यहां कोई इंसान नहीं जानवरों की अबजाईश जादा होती है इसका आसले जिम्मेदार कौन है हमें नहीं पता आप देख सकते हैं इस वार्ड में